नमस्कार दोस्तों, तो कैसे आप लोग। जैसे कि आपको पता है, बस कुछ दिन पहले snapdragon 720G नाम का एक बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर मार्केट में लॉन्च हुआ है। और आपको तो पता ही है, अभी 15 या फिर 16,000 रुपए में ऑलरेडी हमें snapdragon 730G वाला प्रोसेसर स्मार्टफोन हमें मिल रहा है। और ये भी न्यूज़ आ रहा है कि फ्यूचर में, मतलब अगले 1 या 1.5 महीने के अंदर Xiaomi और Realme दोनों ही लगभग 15,000 के आसपास snapdragon 720G के साथ कोई ना कोई स्मार्टफोन जरूर लॉन्च करेगा। तो इस वीडियो में देखेंगे कि जो नया वाला snapdragon 720G और जो थोड़ा सा पुराना snapdragon 730G दोनों में से कौन सा सबसे बेहतर है, क्यों बेहतर है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त गवाए। अगर आप GADGET WORLD channel पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो दोनों सीपीयू का हम कंपैरिजन शुरू करते हैं दोनों सीपीयू का Processor Architecture को देख के। snapdragon 720G और snapdragon 730G दोनों प्रोसेसर ही बिल्कुल सेम 8 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बनाए, मतलब दोनों प्रोसेसर का पावर एफिशिएंसी बिल्कुल सेम होगा। अगर हम दोनों सीपीयू के कोर कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो आप देख सकते हैं snapdragon 720G और snapdragon 730G दोनों प्रोसेसर का जो दो हाई परफॉर्मेंस कोर्स है वो Cortex A76 के ऊपर बना है। दोनों ही प्रोसेसर का जो लो परफॉर्मेंस कोर्स है वो 6 Cortex A55 course पर बना है और दोनों लो परफॉर्मेंस कोर्स का स्पीड बिल्कुल सेम 1.8 गीगाहर्ट्ज, लेकिन snapdragon 720G का हाई परफॉर्मेंस कोर्स का स्पीड है 2.3 गीगाहर्ट्ज और snapdragon 730G का हाई परफॉर्मेंस कोर का स्पीड है 2.2 गीगाहर्ट्ज। मतलब कोर कॉन्फ़िगरेशन के मामले में दोनों प्रोसेसर बिल्कुल सेम है। लेकिन अगर आप इस पिक्चर के नीचे थोड़ा सा देखेंगे तो आप देख सकेंगे snapdragon 720G का जो कोर कॉन्फ़िगरेशन का नाम उसे दिया गया है क्रायो 465 और snapdragon 730G का जो कोर कॉन्फ़िगरेशन का नाम वो है क्रायो 470। और जनरली क्वालकॉम के मामले में हम ऐसा देख सकते हैं, ये जो क्रायो नंबर ये जितना कम होता है वो प्रोसेसर उतना कम पावरफुल या फिर कम ऑप्टिमाइज्ड होता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं दोनों सीपीयू का number of cores, quality of cores दोनों का स्पीड हो सकता है कि सेम है, लेकिन snapdragon 720G का जो कोर ऑप्टिमाइजेशन मेरे ख्याल से थोड़ा सा लो होगा। अगर हम दोनों सीपीयू का रैम मैनेजमेंट की बात करें तो आप देख सकते हैं दोनों सीपीयू में ही LPDDR4X RAM इस्तेमाल किया गया है, दोनों में ही डुअल चैनल रैम का सपोर्ट है और दोनों सीपीयू में जो रैम का स्पीड है वो है 1866 मेगाहर्ट्ज। अगर हम दोनों प्रोसेसर के ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो देख सकते हैं snapdragon 720G और 730G दोनों में Adreno 618 graphics card use किया गया है, मतलब दोनों का ग्राफिक्स परफॉर्मेंस और गेम खेलने के बाद आउटपुट बिल्कुल सेम होगा। अगर हम दोनों प्रोसेसर के AI मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चिप की बात करें और क्वालकॉम अपने सीपीयू में जो AI chip इस्तेमाल करते हैं उसका नाम है हेक्सागन। तो दोनों सीपीयू का जो AI chip है आप इसमें देख सकते हैं snapdragon 720G में हेक्सागन 692 और snapdragon 730G में हेक्सागन 688। और क्वालकॉम के वेबसाइट में भी ऐसा लिखा गया है snapdragon 730G का जो AI chip वो दरअसल फोर्थ जनरेशन AI chip है, लेकिन ये जो snapdragon 720G का AI chip वो फिफ्थ जनरेशन AI chip है। तो इसलिए ऑब्वियसली AI के मामले में snapdragon 720G और भी ज्यादा पावरफुल होगा और AI हमें उसी जगह पर काम में आता है जहां पर ऑप्टिमाइजेशन की बात आता है। तो अगर हम दोनों सीपीयू के मैक्सिमम डिस्प्ले सपोर्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं snapdragon 720G में मैक्सिमम फुल HD plus तक का डिस्प्ले का सपोर्ट है लेकिन snapdragon 730G में मैक्सिमम क्वाड HD plus तक का डिस्प्ले का सपोर्ट है। दोनों में HDR10 का सपोर्ट है। और अगर हम वीडियो प्लेबैक की बात करें तो snapdragon 720G में 4K quality में वीडियो प्लेबैक कर सकते हैं, लेकिन snapdragon 730G में 4K HDR quality में वीडियो प्लेबैक कर सकते हैं। तो इसका मतलब मैक्सिमम डिस्प्ले सपोर्ट और मैक्सिमम क्वालिटी में वीडियो प्लेबैक के मामले में snapdragon 720G थोड़ा सा पीछे है। अगर हम दोनों प्रोसेसर के नेटवर्क सपोर्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं दोनों CPU में Cat 15 download link इस्तेमाल किया गया है जिसका स्पीड है 800 Mbps और दोनों में Cat 13 upload link इस्तेमाल किया गया है जिसका स्पीड है 150 Mbps। मतलब नेटवर्क के मामले में दोनों बिल्कुल सेम। अगर मैक्सिमम कैमरा सपोर्ट की बात करें तो आप इसमें देख सकते हैं दोनों CPU में सिंगल कैमरा में 192 मेगापिक्सल और डुअल कैमरा में snapdragon 720G में 16+16 और snapdragon 730G में 22+22 मेगापिक्सल का सपोर्ट है। मतलब कैमरे के मामले में भी दोनों लगभग सेम है, लेकिन इसमें एक थोड़ा सा डिफरेंस है। आपको तो पता ही है हायर मेगापिक्सल कैमरा मतलब अच्छा क्वालिटी बिल्कुल भी नहीं होता। एक कैमरा के अच्छे होने का मेन रीजन होता है उसका इमेज सेंसिंग प्रोसेसर या फिर ISP। तो snapdragon 720G में जो ISP है उसका नाम है 350L और snapdragon 730G में जो ISP है वो है 350। और आप देख सकते हैं दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसीलिए मुझे लग रहा है कि ये जो snapdragon 720G क्योंकि अभी अभी लॉन्च हुआ है, इसका AI chip भी पावरफुल है, इसीलिए मुझे लग रहा है कि इसका जो इमेज सेंसिंग प्रोसेसर वो भी नया जनरेशन है snapdragon 730G के मुकाबले। दोनों CPU में जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो है नेविक सपोर्ट का। नेविक तो आपको पता ही है इंडिया का खुद का GPS navigation system. तो snapdragon 720G में नेविक का सपोर्ट है, snapdragon 730G में नेविक का सपोर्ट नहीं है। और मुझे कुछ लोगों ने मैसेज करके पूछा क्या snapdragon 730G में सॉफ्टवेयर अपडेट की मदद से नेविक का सपोर्ट दिया जा सकता है? ऐसा सोच लीजिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। नेविक का सपोर्ट देने के लिए इसरो की तरफ से एक प्रॉपर चिप प्रोसेसर के अंदर फिट होना चाहिए और कैसे ये काम सॉफ्टवेयर अपडेट की मदद से हो सकता है, इसीलिए snapdragon 730G में कभी भी नेविक का सपोर्ट नहीं होगा। तो हमने दोनों CPU का सब कुछ देख लिया। अब हम देख लेते हैं दोनों का AnTuTu benchmark score. तो snapdragon 730G का AnTuTu version 8 का स्कोर है 2,65,000 के आसपास, जो कि एक Realme X2 का स्कोर है। अगर हम geekbench score की बात करें तो snapdragon 730G single core में 2500 और मल्टी कोर में 6800 के आसपास। क्योंकि snapdragon 720G के साथ अभी तक कोई भी स्मार्टफोन मार्केट में नहीं आया है, इसलिए हम ऐसा एज्यूम कर सकते हैं क्योंकि दोनों का CPU GPU बिल्कुल सेम है, इसीलिए इसका जो AnTuTu score और geekbench score भी लगभग यही होगा। तो अब इस वीडियो के कंक्लूजन में मैं कहना चाहूंगा, ये जो snapdragon 720G इसका परफॉर्मेंस बिल्कुल snapdragon 730 या फिर snapdragon 730 जैसा ही है। इमेज सेंसिंग प्रोसेसर में उससे बेहतर है, AI chip में भी snapdragon 730 से बेहतर है, कोर कॉन्फ़िगरेशन लगभग सेम, ग्राफिक्स का लगभग सेम, एक्स्ट्रा नेविक का सपोर्ट। तो इसका मतलब रियल वर्ल्ड परफॉर्मेंस में snapdragon 720G बिल्कुल snapdragon 730G जैसा ही होगा। तो यही था दोनों प्रोसेसर के बीच में प्रॉपर कंपैरिजन। वैसे आपको snapdragon 720G कैसा लगा, आपका ओपिनियन मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं आपका ओपिनियन सुनना चाहूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.